नमस्कार मीत्रों, आजे आपने प्रुष्टफड औने गन्फड विशेवाद करीशों, प्रुष्टफड ने अंग्रे जीमां सर्फेसीरिया औने गन्फड ने अंग्रे जीमां वोल्यूम कहाँ छे देहिनिक जीवन मां आपने मुडबुद गन्फडार्थ मां थी बेग के ती थी वदू गन्फडार्थ ना संयोजन्थी बनेल आकारों जोया छे आपने कोई ट्रक्नी पाछड के गाडी मां पाणी तेल के दूद भरेलू होई एवा मुटा मुटा कंटेनर जोया छे तेवनो आकार बन्ने छेड अर्थ गोलक लगावेल नडाकार जेवो होई छे आपनी विग्यान प्रयोक्षाडा मां आपने टेस्ट्यूब जोय छे ते नडाकार अने एक छेड अर्थ गोलक नुँ संयोजन छे पाणेनी डोल एग शंकुनो आड छेद छे शंकुना आड छेद विशे आपने आ प्रक्रण मां विश्त्रूत रिते जाने शू आहीं आपने केटला जानीता गनपदार्थ वना प्रुष्टफड जोय शक्ये छी है हवे आपने सयोजित गनपदार्थ वना कूल प्रुष्टफड विशे वाद करी शू धारोके आपने आ रमकडानो प्रुष्टफड शोध्वू छे पहला आपने शंकु अने अर्थगुलक लईये अने तिनी समतल्य सपाटी एक साथे राखिये अल्बद आपने शंकुना पायानी अने गोलक नी त्रिज्या एक रूप लईये छीए अन्तमा आपने एक सुन्दर अर्थगुला का रमकडु मेडवीशू आथी रमकडानो कूल प्रुष्ट फड शंकुनी वक्र सपाटी नुक शेत्रफड आने अर्थगुलक नी सपाटी नुक शेत्रफड नो सर्वाडो थाशे हवे आपने एक उदाहरन लेशू आपनी पाशे एक पेटी छे जे नडाकार उपर शंकु मुके ने बनावेल छे नडाकार अने शंकुनी त्रिज्या बार सेमी छे अने शंकुनी तीरियक उन्चाई तेर सेमी छे नडाकार्णी उन्चाई अग्यार सेंटीमीटर छे तो हवे आपने तेनु वक्रफ प्रुष्टफड शोच्छू धारोके नडाकार्णी त्रीज्या अने शंकुनी त्रीज्या आर छे नडाकार्णी उन्चाई एज छे अने शंकुनी तीर्याक उन्चाई एल छे तो गणफर्ण नो प्रुष्टफर्ण आपने आ प्रमाणे मड़ शे आपने गणपदात नो प्रुष्टफर्ण ए नड़ाकार अने शंकुर बन्ने न प्रवक्र प्रुष्टफर्ण नो सरवाड़ो था शे बड़ने प्रुष्वर्ड ना सुत्रों नो उप्योग करता आपने आपेल गणपदार्थनों प्रुष्वर्ड तेरसो वीस सेमी वर्ग मड़े छे नोंद्शो के अहीं आपने पाई नी संख्या 22 भागिया साथ लिधी छे हवे आपने मिश्र गणपदार्थों ना गणफड विशेवाद करीशू बी जानीता गणपदार्थों ने जोडवा थी मड़ता गणपदार्थनों गणफड ए आपेल बनने गणपदार्थों ना गणफड नो सर्वाडो था शे दरक गन पदार्थ जग्या रोके छे अने गन पदार्थ द्वारा जे जग्या रोकाई छे तेने ते गन पदार्थ नुग घन फड कहे छे नोध शो के एक लिटर बराबर हजार सेमी घन थाई छे अने एक मीटर गन बराबर हजार लिटर थाई छे अहिया तम में किटलाग जानीता गणपदार्थोनू गणफड जोई शको छो हवे आपने एक उदाहरन लेशू आपनी पासे एक नडाकार छे जिना बनने छेड़ा अर्ध गोलत द्वारा बंद करवामा आवेल छे तेनी 3.42 मीटर छे अने कोल उन्चाई 3.84 मीटर छे तो हवे आपने ए शोद्वानू छे के तेमा केटलू पेट्रोल समाई शके धारो के 3.42 बराबर आर छे तो आर बराबर पोईंट 4.2 मीटर थाए अवे नडाकार्नी उन्चाई शोद्वा माटे आपने कोल उन्चाई माथी 2 अर्ध गोलक नी 3.42 घटाड शुँँँँँँँँँ आम आपने नडाकार्नी उन्चाई 3.2 मीटर माडशे हवे आपने आ गणपदार्थनु गणफण काड़ीशू आपनने खबर छे के नडाकारना गणफणनु सूत्र पाई आर वर्ग एच छे अने अर्धगुलकना गणफणनु सूत्र बी भाग्या 3 पाई आर गण छे तो आम आपनने आ गणफणनु मुल्य एक पोईंट नव साथ त्राण छा छा चार मीटर गण मड़े छे अवे आपनने खबर छे के एक मीटर गण बराबर हजार लीटर थाए आथी लीटर मा गणफण मेडववा माटे आपने तेने हजार द्वारा गुणी शू आम आपनने आ गणपदार्थनु गणफण 1923.664 लीटर मड़े छे अवे आपने एक गणाकारना बिजा गणाकारमा रूपांतर विशेवाद करी शो एक गणाकारनु बिजा गणाकारमा रूपांतर करती वकते आपने एक वाद खास याद राखवी जोईये के बन्ने घनाकारोंनू घनफड सर्खू हशे आ समझवा माटे आपने एक उदाहरन लेए आपनी पासे धातुनो एक नड़ाकार छे जेनी त्रीजिया 5 सेंटिमीटर अने उन्चाई 7 सेंटिमीटर छे तेने उगाडी ने आपने 0.5 सेंटिमीटर त्रीजिया वड़ा दड़ा बनावाना छे तो आपने एशोद्वानू छे के आपने एवा किटला दड़ा बनावी शक्ये धारों के नड़ाकार नी त्रीजिया आर छे तो आर बराबर 5 सेंटिमीटर थाए હવે નડાકાનું ગણ્ફળ આપણને આવ રીતે મળ છે આમ નડાકાનું ગણ્ફળ આપણને 550 સેમી ગણ મળે છે હવે એક દડાનું ગણ્ફળ શોધતા આપણને તે આ રીતે .5238 સેમી ગણ મળે છે હવે દડાની સંખ્યા માટે આપણે નડાકાના ગણ્ફળ ને એક દડાના ગણ્ફળ વડે ભાગ્શું આમ આપણને લગભગ 1050 દડા મળશે હવે આપણે શંકુના આડ છેદ વિશે વાદ કરીશું શંકુના આડ છેદ ને અંગે જિમાં ફ્રસ્ટમ ઓફા કોન કહે છે શંકુનો આડ છેદ કઈ રીતે મળશે તારો કે આપણી પાસે એક શંકું છે તેને આપણે પાયાને સમાંતર સમતલથી છેદ શું આથી આપણને બે જુદા જુદા ભાગ મળશે આ બણને ભાગો માથી જે નીચેનો ભાગ છે તેને શંકુનો આડ છેદ કહેવાઈ છે હવે આપણે એક ઉદાહરણ લેશું આપણી પાસે એક શંકુનો આડ છેદ છે જેના બણે છેડાની ત્રિજ્યાઓ 32 સેંટિમીટર અને 8 સેંટિમીટર છે અને 8 છેડની ઉચાય 15 સેંટિમીટર છે તો હવે આપણે તેનું ગણ્ફળ વક્રસપાટેનું ક્ષેત્રફળ અને કુલ ક્ષેત્રફળ શોધવાના છે શંકુનો આડ છેદ એ ઉભા બે શંકુઓ OAB અને OPQ નો તફાવત છે ધારો કે શંકુ OAB અને OPQ ની ઉન્ચાય અને તીરયક ઉન્ચાય અનુક્રમે H1 H2 અને L1 L2 છે અને ત્રીજ્યાવ R1 અને R2 છે તો ત્રીજ્યાવ R1 બરાબર Cb બરાબર 32 cm થશે અને R2 બરાબર Dq બરાબર 8 cm થશે હવે ત્રીકોણ OCb અને ODq સમ્રુપ કાટકોણ ત્રીકોણો છે આથી આપણે કહી શકીએ કે H1 ભાગ્યા H2 બરાબર R1 ભાગ્યા R2 થાઈ જે 4 ને બરાબર થાઈ છે આમ આપણને H1 બરાબર 4 H2 મળે છે આક્રોતી આપણે ઉપરથી જોઈ શકાઈ છે કે H1 બરાબર 54 વત્તા H2 છે આથી H2 આપણને 10 cm મળે હવે આપણે શંકુના R છેદનું ગણ્ફળ શોચું શંકુના R છેદનું ગણ્ફળ આપણને શંકુ OAB ના ગણ્ફળ માથી શંકુ OPQ ના ગણ્ફળ ગટાળ વાથી મળ છે આમ આપણને શંકુના R છેદનું ગણ્ફળ છોતેર હજાર બત્રિષ સેમી ગણ મળે છે શંકુઓ OAB અને OPQ ની તિર્યક ઉન્ચાયો અનુક્રમે L1 અને L2 છે L1 અને L2 આપણે પાઇથા ગોરસ્ના પ્રમેઈ દવારા કાડી શકીએ છીએ આમ L2 એ R2 અને H2 ના વરગનો સરવાળાનો વરગમૂળ લેવાથી મળે આમ L2 આપણને આ મળે છે તેવીજ રીતે L1 આપણને A મળે છે હવે આપણે શંકુના 8 છેદની વક્ર સપાટિનું ક્ષેત્ર ફળ શોધી શોધી શંકુના 8 છેદની વક્ર સપાટિનું ક્ષેત્ર ફળ આપણને શંકુના 8 છેદની વક્ર સપાટિનું ક્ષેત્ર ફળ આટલા સેમી વર્ગ મળે છે હવે શંકુના 8 છેદનું કૂલ ક્ષેત્ર ફળ આપણને વક્ર સપાટીના ક્ષેત્ર ફળ અને તમે જોઈ શકો છો કે પહેલું સૂત્ર ગણ્ફણનું છે બીજુ વક્ર સપાટીના ક્ષેત્ર ફાટીનું અને ત્રિજુ કૂલ સપાટીનું ક્ષેત્ર ફાટીનું ક્ષેત્ર તમને આ વીડ્યો ના વીવરણમાં મળી જાશે તન્ય વાદ